दोस्तों नमस्कार, हमारे APA palm analysis चैनल में आप सभी के स्वागत है। दोस्तों सबसे पहले मेरे तरफ से आप सभी को नई साल की शुभकामनाएं। ईश्वर आपको स्वस्थ रखे, आपके सारे इच्छा एवं मनोकामना को पूरी करे। इस साल 2022 में जो आप करना चाहते हैं उस पर आपको सफलता मिले। दोस्तों सफलता से जुड़ी कुछ सवालों का जवाब इस वीडियो में देना चाहता हूँ। आप लोगों ने वीडियो के थंबनेल में ज़रूर पढ़ा होगा कि भाग्य कब उदय होगा। इस विषय में चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। दोस्तों हर एक व्यक्ति की भाग्य उदय अलग-अलग टाइमिंग में होता है, वो हमें भाग्य रेखा को देखकर पता चलता है। परंतु क्या वो व्यक्ति उस समय से भाग्यशाली होता है जहाँ से ये भाग्य रेखा उदय होता है? ये सोचने वाली बात है। जैसे मान लेते हैं कोई भी रेखा यदि मध्यमा उंगली के नीचे की तरफ पहुँचे तो इसे भाग्य रेखा कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लेते हैं चंद्र पर्वत से कोई रेखा आकर शनि पर्वत तक पहुँचे मध्यमा उंगली के नीचे, या हाथ के नीचे से कोई भी रेखा आकर शनि पर्वत तक पहुँचे, तो सिद्धांत के अनुसार भाग्य रेखा जहाँ से उदय होता है उसी उम्र से व्यक्ति को भाग्यशाली होना चाहिए। परंतु क्या सचमुच में ये सबके साथ होता है? हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि ऐसी उम्र में व्यक्ति अपना करियर को स्टार्ट ज़रूर कर लेता होगा, मगर एक्चुअल में जो भाग्य रेखा का प्रभाव होता है, जिसे हम भाग्य उदय भी कह सकते हैं, ये तभी संभव हो पाता है जब ये रेखा शनि क्षेत्र में प्रवेश करता है, यानी मध्यमा उंगली के नीचे, और उसके बाद के जो स्थिति होता है वो पहले से बेहतर होता है। ऐसे व्यक्ति की हर प्रकार के परिस्थिति अनुकूल होता चला जाता है। कामकाज जो होता है वो पहले से बेहतर ढंग से चलने लगता है। ऐसी समय से व्यक्ति अपना मन में दबी बहुत सारी इच्छाओं को पूरा कर पाता है, व्यक्ति स्वतंत्र भाव से जी पाता है। परंतु इस प्रकार की रेखा जन्म से ही किसी के हाथ में शनि पर्वत तक पहुँचे, ऐसा शायद ही कुछ हाथों में होता होगा। अगर होता होगा तो वो व्यक्ति बहुत भाग्यशाली है, परंतु ऐसा कम ही होता है, क्योंकि ये कर्म की रेखा होती है, ये कर्म के अनुसार ही बनता है। दोस्तों इस वीडियो को बनाने का मेरा एक ही मकसद है क्योंकि जब मैं भाग्य रेखा के विषय में बहुत सारे कमेंट को पढ़ता हूँ, उसमें से कुछ कमेंट ऐसा होता है जिसको देखकर मुझे ऐसा लगता है कि काफ़ी सारे व्यक्ति के मन में भाग्य रेखा से रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न होता है। तो मैंने सोचा कि इस विषय में क्यों ना एक वीडियो बना दूं, क्योंकि हो सकता है कि इसमें से कोई सवालों का जवाब आपके भी मन में छुपा हुआ हो, जो इस वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि इस वीडियो के माध्यम से वो सवालों का जवाब दे पाऊँ। और फिर बहुत सारे व्यक्ति के हाथों में भाग्य रेखा बिना टूटी फूटी एकदम सीधी शनि पर्वत तक पहुंची हुई पाई जाती है, मगर तब भी कुछ व्यक्ति की आर्थिक स्थिति हो चाहे मानसिक परिस्थिति हो, वो उतना बेहतर नहीं रह पाता। तो ऐसा क्यों होता है, इसको भी जानने की कोशिश करेंगे। देखिए दोस्तों, हाथ में ऐसा बहुत सी कारण हो सकता है जिससे कि भाग्य रेखा अपना प्रभाव ठीक से नहीं दे पाता। उसमें से कुछ मुख्य कारणों को इस वीडियो में चर्चा करना चाहता हूँ, तो इस वीडियो को पूरा देखें। इसमें भाग्य रेखा से रिलेटेड बहुत सारी अनुभव को शेयर करेंगे। दोस्तों, चाहे आपके हाथ में भाग्य रेखा कहीं से भी निकले, मगर शनि क्षेत्र में प्रवेश करने के मार्ग में कहीं पर टूटा हुआ हो, जैसे मान लेते हैं भाग्य रेखा यदि यहाँ से निकले मगर इस प्रकार से कहीं पर टूटा हुआ हो, ओवरलैपिंग होके आगे बढ़ रहा हो, तो भाग्य रेखा की इस आयु में व्यक्ति की करियर में परिवर्तन, थोड़ा बहुत मानसिक परेशानी, जैसे एक काम को छोड़कर दूसरे काम में जुड़ना, इस प्रकार की स्थिति देखने को मिलता है। और यदि भाग्य रेखा अपना मार्ग पर चलते हुए कहीं पर गायब दिखाई दे, जैसे मान लेते हैं भाग्य रेखा जीवन रेखा से उदय होकर इस प्रकार से आगे चले लेकिन बीच में गायब हो, तो ये जो बीच की स्थिति होता है, ऐसी एज में व्यक्ति को मेहनत संकट अधिक झेलना पड़ता है, आर्थिक लाभ ठीक से नहीं हो पाता या जो भी इनकम होता है सेविंग नहीं कर पाता। और हाथ में और भी भाग्य रेखा के बहुत सारे स्थिति देखने को मिलती है, जैसे भाग्य रेखा यदि मस्तिष्क रेखा पर आके रुक जाए, इस प्रकार से ये मस्तिष्क रेखा होता है और यहाँ पर जाकर रुक जाए, तो इस कंडीशन में ऐसे व्यक्ति की कुछ गलत निर्णय लेने के वजह से आर्थिक मानसिक परेशानी आता है। तो इसी वजह से ऐसे व्यक्ति की भाग्य उन्नति होने में थोड़ा ज़्यादा समय लग जाता है। और यदि भाग्य रेखा आगे चलकर हार्ट लाइन पर जाकर रुक जाए, जैसे इसको हार्ट लाइन कहा जाता है, तो जब इस प्रकार के स्थिति बनता है तो कहीं ना कहीं ऐसा व्यक्ति अपना काम में सही ढंग से एफर्ट लगाने में कमी पाया जाता है। परंतु कुछ व्यक्ति के हाथों में भाग्य रेखा बिल्कुल शनि पर्वत तक पहुंची हुई पाई जाती है, बिना ब्रेक का, बिना टूटा फूटा, मगर फिर भी व्यक्ति को आर्थिक परेशानी रहता है, काम सही ढंग से नहीं चल पाता, मानसिक परेशानी, इस प्रकार के स्थिति बनते हुए पाया जाता है। तो ऐसा हाथ में बहुत सी कारण हो सकता है, मगर उसमें से कुछ मुख्य कारणों को इस वीडियो में बताना चाहता हूँ। जैसे भाग्य रेखा इस प्रकार से चलते हुए इस कहीं पर द्वीप बन जाए, इस प्रकार से आइलैंड बन जाए, तो भाग्य रेखा में जहाँ पर ये द्वीप बनता है उस द्वीप के आयु तक व्यक्ति को बहुत सी मुश्किलें, आर्थिक परेशानी बना रहता है। लेकिन उस द्वीप के आयु बीत जाने के बाद व्यक्ति की भाग्य फिर से साथ देने लगता है। दूसरी कारण कुछ ऐसा हो सकता है जैसे भाग्य रेखा में जब कोई प्रभावी रेखा आकर मिलता है, जैसे मान लेते हैं इस प्रकार से कोई प्रभावी रेखा आकर मिला तो भाग्य रेखा को और भी स्ट्रांग बना देता है। परंतु कुछ हाथों में ऐसा भी देखा जाता है कि ये जो प्रभावी रेखा होता है उसमें इस प्रकार से दीप बना हुआ रहता है। तो इस कंडीशन में ऐसे व्यक्ति को सफलता की रास्ते बहुत सारी परेशानी झेलना पड़ता है। कुछ व्यक्ति के हाथों में भाग्य रेखा बिल्कुल निर्दोष होता है, चाहे भाग्य रेखा कहीं से भी निकला हुआ हो, जीवन रेखा से, कलाई के पास से, चंद्र पर्वत से, राहु के क्षेत्र से, चाहे कहीं से भी हो, निर्दोष हो, बिना टूटा फूटा, बिना दीप का, मगर ऐसा रहने के उपरांत भी फिर भी व्यक्ति को कुछ आयु तक बहुत सारी परेशानी रह जाता है। तो ये कुछ ऐसा होने के वजह से होता है, जैसे मस्तिष्क रेखा और जीवन रेखा, ये दोनों का जोड़ बहुत लंबा होता है इस प्रकार से। जैसे मान लेते हैं मस्तिष्क रेखा इस प्रकार से बन जाए और जीवन रेखा भी बहुत दूर तक जुड़ा हुआ हो, ऐसे हो चाहे इस प्रकार से हो, दोनों का जोड़ लंबा हो, तो मस्तिष्क रेखा और जीवन रेखा जिस उम्र तक जुड़ा हुआ रहता है उस आयु के बाद ही, यानी जिस उम्र से ये दोनों रेखा अलग होता है, जीवन रेखा और मस्तिष्क रेखा, उस आयु के बाद से ही व्यक्ति को भाग्य रेखा का फल मिल पाता है।
और फिर कुछ हाथों में ऐसा भी देखा जाता है कि भाग्य रेखा बिल्कुल निर्दोष है, बिना टूटी फूटी शनि पर्वत तक पहुंची हुई पाई जाती है और साथ में जीवन रेखा, मस्तिष्क रेखा, ये दोनों अपना सही मार्ग में है, यानी दोनों का जोर अलग-अलग है या बिल्कुल पास है लेकिन ज़्यादा दूरी तक जुड़ा हुआ नहीं है। लेकिन फिर भाग्य रेखा अपना फल नहीं ठीक से दे पाता। तो ऐसा और भी कुछ कारण हो सकता है, जैसे कुछ हाथों में ऐसा भी देखा जाता है कि मस्तिष्क रेखा बीच से इस प्रकार से टूटा हुआ ओवरलैपिंग होके आगे बढ़ता है, या मान लेते हैं मस्तिष्क रेखा में इस प्रकार से शनि के क्षेत्र में दीप बनता हुआ पाया जाता है। तो इस कंडीशन में भाग्य रेखा व्यक्ति को साथ नहीं दे पाता, इतना बड़ा हो या चाहे छोटा सा इस प्रकार से बना हुआ हो, मगर ऐसी कंडीशन में व्यक्ति की मानसिक परिस्थिति, डिसीजन ठीक से नहीं ले पाना, निर्णय प्रभावित होना, फाइनेंशियल कंडीशन में ऊपर नीचे होना, इनकम के तुलना में फिजूल खर्चे ज़्यादा होना, मानसिक परेशानी, इस प्रकार के सारे स्थिति बनते हुए पाया जाता है। मगर जब मस्तिष्क रेखा की दीप की आयु समाप्त हो जाता है, उसके बाद से व्यक्ति को फिर से भाग्य रेखा से फल मिलने लगता है। तो दोस्तों, हाथ में ऐसा बहुत सी कंडीशन रह सकता है जिसके वजह से भाग्य रेखा ठीक रहने के बावजूद भी भाग्य रेखा ठीक से सही ढंग से अपना फल नहीं दे पाता। अब तक जितने भी प्रकार के हाथ की हाथों के रेखा के बारे में बात किया, ऐसे लक्षण वाला हर व्यक्ति अपना काम में लगा रहता है। यदि भाग्य रेखा अच्छा भी हो तो फिर भी व्यक्ति को आर्थिक रूप से, मानसिक रूप से परेशान, असंतुष्ट रहता है। ये तभी ठीक हो पाना संभव होता है जब उस निर्धारित दोषों का समय यानी उस आयु का बीत जाने के बाद ऐसे व्यक्ति को आर्थिक मानसिक संतुष्टि धीरे-धीरे मिलना स्टार्ट होने लगता है। और दोस्तों, इन सब बातों के अलावा भी हाथ में और भी बहुत सारे कंडीशन बन जाता है जिसके वजह से व्यक्ति की उन्नति करने में निर्धारित समय के तुलना में थोड़ा ज़्यादा समय लग जाता है। जैसे भाग्य रेखा हाथ के चाहे नीचे से या चंद्र पर्वत से शनि पर्वत तक पहुँचे, लेकिन शनि पर्वत पर कोई इस प्रकार के आरी रेखा काट जाए भाग्य रेखा को, तो ऐसी कंडीशन में भी व्यक्ति की भाग्य उन्नति होने में थोड़ा ज़्यादा समय लग जाता है।
एक अनुमान के मुताबिक ऐसे व्यक्ति की 36 या 40 के बाद से भाग्य उन्नति होना शुरू होता है। वैसे अलग-अलग हाथों में व्यक्ति की उन्नति की आयु अलग-अलग हो सकता है, डिपेंड करता है भाग्य रेखा कहाँ से निकली हुई है, किस प्रकार के हाथ है, उसके आधार पर ही इसका सही अनुमान लगाया जा सकता है। और और भी कुछ स्थिति होता है, जैसे भाग्य रेखा को जब कोई बार-बार राहु रेखा काटे, इस प्रकार से कोई राहु रेखा काटे, जब कोई आरी रेखा जीवन रेखा के अंदर से निकलकर आगे बढ़ती है तो उसे राहु रेखा कहा जाता है। तो यदि इस प्रकार की स्थिति बनती हुई पाई जाए, ये चाहे यहाँ पर हो सकता है, इस जगह पर हो सकता है, तो इस कंडीशन में व्यक्ति को लगभग 42 वर्ष के उम्र के बाद स्थिति धीरे-धीरे सुधरने लगता है, क्योंकि ये सारे भाग्य उन्नति में बाधाएं पैदा करता है। और भी कुछ स्थिति का अनुमान देना चाहता हूँ, जैसे एक अनुमान के मुताबिक भाग्य रेखा जब हार्ट लाइन पर जाकर रुकता है तो ऐसे व्यक्ति को अपना कामकाज में श्रेष्ठतम उपलब्धियाँ 40 वर्ष के आयु के बाद से ही शुरू होने लगता है। और यदि भाग्य रेखा मोटी होकर इस प्रकार से मस्तिष्क रेखा में जाकर रुक जाए, जैसे मस्तिष्क रेखा है और यहाँ पर आकर रुक जाए, तो ऐसे व्यक्ति को लगभग 36 साल के आयु के बाद से भाग्य उदय होने लगता है, परंतु बहुत अधिक मेहनत करने के बाद जाकर ही व्यक्ति को सफलता मिलती है। और भी कुछ हाथों में भाग्य रेखा का कुछ इस कंडीशन होता है कि लहरदार होकर भाग्य रेखा शनि पर्वत पर पहुंचता है, तो इस कंडीशन में भी व्यक्ति की भाग्य उदय में निर्धारित समय से थोड़ा ज़्यादा समय लग जाता है। दोस्तों, यदि हाथ में रेखाओं की आयु के बारे में जानकारी को प्राप्त करना हो, हाथ के रेखाओं की एज कैलकुलेशन कैसे किया जाता है, तो उस वीडियो को देखने के लिए ऊपर में दिए गए आई बटन को क्लिक करके देख सकते हैं। उसमें जीवन रेखा, मस्तिष्क रेखा, हृदय रेखा और bhagya rekha age calculation के विषय में अलग-अलग वीडियो देखने को मिल जाएगा, चाहे तो उस वीडियो को देख सकते हैं। और दोस्तों, इस वीडियो से आपको कुछ फ़ायदा हुआ होगा या नहीं होगा ये तो मुझे पता नहीं, मगर मैं अंत में कुछ बात कहना चाहूँगा। दोस्तों, मेहनत से पीछे रहना भी मूर्खता का पहचान होता है, मगर वो मेहनत यदि सही पाथ पर हो तो मेहनत के अनुसार फल भी बहुत अच्छा देखने को मिलता है।
दोस्तों, हाथ की रेखा अपना कार्य अवश्य करता है, मगर उस अनुसार कर्म भी तो होना चाहिए। जो भी कमी रहता है उस इंसान में होता है, उस व्यक्ति की सोच में होता है, समझने में होता है, कर्म में होता है, लगन में होता है और सही डायरेक्शन को चूज करने में होता है। मगर यदि हौसला बुलंद हो तो हर मुश्किलें धीरे धीरे पार हो ही जाता है। हर इंसान रॉकेट के तरह अपना कामयाबी को पाना चाहता है, मगर भाग्य रेखा को शनि की रेखा भी कहा जाता है और शनिदेव से अधिक सफलता प्राप्त करना हो तो कभी-कभी अधिक मेहनत भी करना पड़ जाता है, पर न्याय वो अवश्य करते हैं यदि नीयत साफ हो। हाँ, हो सकता है कुछ बाधाएं परेशानी व्यक्ति के सामने ज़रूर आता है और क्या पता कि किसके कुंडली में शनि की साढ़े साती चल रहा हो। खैर जो भी हो, हो या ना हो, मगर एक चीज़ अगर चाहे तो आप अवश्य कर सकते हैं। हर शनिवार के दिन पीपल के पेड़ के नीचे शनिदेव को जल चढ़ा सकते हैं, या फिर संध्या के टाइम में पीपल के पेड़ के नीचे सरसों का तेल का दीपक जला सकते हैं शनिवार के दिन, हर शनिवार के दिन, जिससे कि आपके जीवन की बहुत सारी कठिनाई परेशानी धीरे-धीरे दूर होता चला जाएगा। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि ये नई साल आप लोगों के लिए पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर हो। और दोस्तों, यदि वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। यदि चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल ऑल पर भी क्लिक करें ताकि मेरे आने वाले नई वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। तो इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।